हेलो एवरीवन, मैं हूं Aditi Shah and I welcome you all to Magnet Brains, जहां आपको मिलता है 100% education free from kindergarten to 12th class. आज हम करने वाले हैं class 12th accounts का चैप्टर नंबर 8 स्टार्ट, जिसका नाम है dissolution of a partnership firm. ठीक है, तो ये बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। तो यहाँ पर सबसे पहले आज के लेक्चर में आपको अच्छे से बढ़िया से कॉन्सेप्ट समझने हैं। जब कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाएंगे तो इसके क्वेश्चंस अपने आप आपको ईजी लगने लगेंगे। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट्स वाले वीडियो को आपको बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना है, बिल्कुल अपना 100% फोकस यहाँ पर रखना है। चलो, तो अब हम सबसे पहले मज़े से कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे, कहानियाँ सुनते सुनते कॉन्सेप्ट समझ लेंगे। चलिए, तो सबसे पहले तो आप जैसा कि नाम देख रहे हैं चैप्टर का, dissolution of a partnership firm. तो यहाँ पर dissolution का मतलब क्या होता है? Dissolution, dissolution का मतलब क्या होता है? खत्म होना या अंत होना किसी भी चीज़ का। ठीक है, तो dissolution का मतलब तो आप समझ गए कि खत्म हो जाना, अंत हो जाना। अब dissolution of partnership अगर मैं कहूँ कि आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अच्छा, तो dissolution of partnership basically क्या होता है? यहाँ पर पार्टनर्स में आपसी रिलेशन चेंज होता है, आपसी रिलेशनशिप चेंज होती है। ठीक है, उसमें बदलाव आते हैं, उसमें चेंजेस आते हैं कुछ कारणों से। क्या क्या कारण थे जो आपने प्रीवियस चैप्टर्स पढ़े हैं? देखो, change in profit sharing ratio के कारण, एडमिशन कोई नया पार्टनर आ रहा है, रिटायरमेंट कोई पार्टनर छोड़कर जा रहा है, या किसी पार्टनर की डेथ हो रही है। जो प्रीवियस अभी तक आपने सारे चैप्टर्स पढ़े हैं, यहाँ पर क्या हो रहा है? पार्टनरशिप का dissolution हो रहा है, लेकिन बिजनेस आपका कंटिन्यू हो रहा है। ठीक है, भले ही एक या दो पार्टनर रिटायर हो जाएं, firm छोड़ के चले जाएं, लेकिन रिमेनिंग पार्टनर्स बिजनेस को कंटिन्यू कर रहे हैं। ठीक है, पार्टनर्स आ रहे हैं, पार्टनर्स जा रहे हैं, लेकिन बिजनेस आपका कंटिन्यू हो रहा है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर क्या हो रहा है? पार्टनरशिप में बदलाव आ रहा है, पार्टनरशिप के रिलेशनशिप में बदलाव आ रहा है। तो इसीलिए इसको हम क्या बोल देते हैं? Dissolution of partnership. समझ में आ रहा है? लेकिन आप इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हो? यहाँ तक तो आप सारी चीज़ें पढ़ चुके हो, ये सारे ही चैप्टर्स अपने बढ़िया तरीके से पढ़े हैं। अब इसकी अगली स्टेप जो आज हम पढ़ने वाले हैं, dissolution ऑफ firm. अगर dissolution ऑफ firm आप क्लियरली समझ रहे हो, देखो firm का डिसॉल्व होना, firm का बंद हो जाना, मतलब बिजनेस का बंद हो जाना। समझ में आ रहा है? तो इसका मतलब क्या होगा? बिजनेस इज डिसकंटिन्यूड या closed and firm is dissolved. ठीक है, तो बिजनेस डिसकंटिन्यू हो रहा है इस केस में या बंद हो रहा है, ठीक है, और उसके कारण firm क्या हो रही है? डिसॉल्व हो रही है। तो इन दोनों में डिफरेंस समझ में आया? Dissolution of partnership में क्या हो रहा है? बिजनेस बंद नहीं हो रहा है, बिजनेस चल रहा है, लेकिन पार्टनर्स के आपसी रिलेशनशिप में चेंजेस आ रहे हैं। ठीक है, due to these reasons, retirement, death, admission, change in profit sharing ratio. ठीक है, लेकिन dissolution ऑफ firm, यहाँ पर आप क्या पढ़ोगे कि ऐसी क्या सिचुएशंस हैं जब आपकी firm बंद हो जाएगी, ठीक है, और उसकी अकाउंटिंग किस प्रकार से होगी, ये सारी चीज़ें आप समझोगे इस चैप्टर में। ठीक है, तो बिजनेस अगर बंद हो रहा है, बिजनेस डिसकंटिन्यू हो रहा है, क्लोज हो रहा है, तो उसको हम बोलेंगे dissolution of partnership firm. और अगर पार्टनरशिप में बदलाव आ रहे हैं लेकिन बिजनेस कंटिन्यू हो रहा है, तो उसको हम बोलेंगे dissolution of partnership. यहाँ तक समझ में आ गया?
ठीक है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस समझना बहुत ज़रूरी है। इतना क्लियर? चलो, तो हमारा ये जो चैप्टर है ये हो रहा है पूरा dissolution ऑफ firm के बारे में, ठीक है। तो अब इस पे आपको फोकस करना है क्योंकि ये आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो। तो dissolution ऑफ firm अब हम पढ़ते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, modes of dissolution of firm, ठीक है। तो क्या-क्या मोड्स हैं, ठीक है, किन-किन कारणों से dissolution ऑफ firm होता है। पहला, by mutual agreement. By mutual agreement मतलब when all partners agree for dissolution of firm, जब सारे पार्टनर्स मिलके आपसी सहमति से डिसाइड कर रहे हैं कि भाई हमें firm डिसॉल्व करना है, ठीक है, मिलकर firm अपनी अपना बिजनेस डिसकंटिन्यू करना है, अपना बिजनेस बंद करना है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, dissolution बाय म्यूचुअल अग्रीमेंट। उसको आप क्या बोल सकते हो, वॉलेंट्री dissolution भी बोल सकते हो, ठीक है। तो वॉलेंट्री बेसिस पे उन्होंने वॉलंटियर किया कि भाई चलो मिलके अपन अपना बिजनेस बंद कर लेते हैं। समझ में आ रहा है? तो बाय म्यूचुअल अग्रीमेंट क्लियर हो गया। सेकेंड, कंपलसरी dissolution. कंपलसरी, देखो नाम में ही आंसर है, कंपलसरी डिसॉल्व करना, बिजनेस को कंपलसरीली आपको बंद करना पड़ेगा। कब? When all partners become insolvent, जब सारे पार्टनर्स क्या हो जा रहे हैं, इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट का मतलब क्या है? कंगाल, कंगाल या दिवालिया। ये वर्ड सुना है कभी? कंगाल या दिवालिया मतलब क्या हो गया, अब उसकी जेब में फूटी कौड़ी भी नहीं है ना, बैंक बैंकरप्ट हो जाना, ठीक है ना, बैंक में पैसा है ना जेब में पैसा है। समझ में आ रहा है? तो अगर सारे पार्टनर्स कंगाल हो गए या दिवालिया हो गए, ठीक है, तो अब उनके पास तो पैसा ही नहीं है, बिजनेस कैसे रन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्लियरली क्या हो जाएगा, बिजनेस को बंद करना पड़ेगा, ठीक है। या when business of firm becomes unlawful, अगर बिजनेस करते करते ये लोग कुछ इलीगल चीजें करने लगे पार्टनर्स, ठीक है, अनलॉफुल चीजें करने लगे, सपोज ड्रग्स में डील करने लगे, स्मगलिंग करने लगे, कोई भी चीज हो सकती है, ठीक है, तो आपको कंपलसरीली, ठीक है, फिर ये नौबत आ जाएगी कि बिजनेस को बंद करना पड़ेगा, तो उसको हम क्या बोलेंगे, कंपलसरी dissolution. यहाँ तक समझ में आ गया। तीसरा, बाय नोटिस। अब बाय नोटिस मतलब क्या होगा, अगर पार्टनरशिप एट विल है, ठीक है, in case of partnership at will firm may be dissolved by any partner giving notice in writing to all other partners. तो यहाँ पर क्या होगा, in case of partnership at will अगर है, ठीक है, तो यहाँ पर बिजनेस को बंद किया जा सकता है, firm को डिसॉल्व किया जा सकता है, किसके द्वारा, कोई भी एक पार्टनर अगर बाकी सारे पार्टनर्स को रिटर्न में नोटिस दे दे कि मैं firm को डिसॉल्व करने में इंटरेस्टेड हूँ, ठीक है, मेरा इंटेंशन है कि मैं firm को डिसॉल्व करेंगे, बिजनेस को बंद करेंगे, ठीक है, तो उसके थ्रू भी आप डिसॉल्व कर सकते हो firm को। समझ में आ रहा है? चौथा, on happening of an event, या कोई भी इस तरह की घटना अगर होती है मेंशन्ड इन partnership डीड, तो सपोज partnership डीड में लिखा हुआ है कि ये ये कारणों से अगर इनमें से कोई भी कारण होता है तो हम अपना बिजनेस को बंद कर देंगे। तो अगर वो कारण, वो इवेंट अगर होता है, ठीक है, तो क्या होगा, dissolution ऑफ firm होगा। जैसे एग्जाम्पल मैंने लिखा है यहाँ पर, on happening of an event mentioned in partnership deed, तो या तो पार्टनर की डेथ, किसी सपोज partnership डीड में लिखा है कि अगर किसी एक भी पार्टनर की डेथ हो गई तो firm बंद कर देंगे, ठीक है, मर्जी है, ठीक है, तो partnership डीड में ऐसा लिखा है, तो अगर किसी एक भी पार्टनर की डेथ हो जाती है तो पूरा ही बिजनेस बंद कर दिया जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। या completion of venture, suppose partners मिले ही इसलिए हैं, लोग इकट्ठे ही इसलिए हुए हैं, partnership में आए हैं ताकि कोई एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है, ठीक है, जैसे ही वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया, ठीक है, वो वेंचर कंप्लीट हो गया, तो उसके बाद वो क्या करेंगे, firm को डिसॉल्व कर देंगे, ठीक है। जैसे कई बार होता है कि हमें कुछ काम करना है तो हमने एक टीम बनाई, वो काम किया और उसके बाद टीम डिसॉल्व हो जाती है। तो उसी तरह से यहाँ पर भी पार्टनर्स आए, साथ में Partnership firm फॉर्म की, उसके थ्रू प्रोजेक्ट्स किए, वो जैसे ही कंप्लीट हो गए उन्होंने firm बंद कर दी, डिसॉल्व कर दी, ठीक है। तो कोई भी कारण हो सकते हैं। तो यहाँ पर modes of dissolution of firm में चार समझ में आए। सबसे पहला म्यूचुअल अग्रीमेंट, मतलब आपसी सहमति से अगर पार्टनर्स ने डिसाइड कर लिया कि भाई firm बंद करना है, बिजनेस डिसकंटिन्यू करना है, तो वो कर सकते हैं। कंपलसरी dissolution दो केसेस में, या तो सारे पार्टनर जो है वो क्या हो जाए, बैंकरप्ट हो जाए, इंसॉल्वेंट हो जाए, कंगाल हो जाए, या बिजनेस जो है वो उनका अनलॉफुल अगर हो रहा है तो, तो उनको कंपलसरीली उसको डिसॉल्व करना पड़ेगा। तीसरा बाय नोटिस, अगर कोई भी एक पार्टनर, partnership एट विल के केस में अगर किसी भी एक पार्टनर ने रिटर्न में नोटिस दे दिया कि भाई मेरा इंटेंशन है कि मुझे अभी firm को डिसॉल्व करना है, सारे पार्टनर्स को उसने रिटर्न में नोटिस दे दिया, तो भी आप कर सकते हो dissolve. And on happening of an event, अगर partnership डीड में कोई कारण मेंशन्ड है, ठीक है, जो जो कारण मेंशन्ड है, अगर वो, वो कारण कोई भी इवेंट हो रहा है, ठीक है, ठीक है, वो कोई भी इवेंट अकर हो रहा है, तो फिर उस इवेंट के अकर होने पर आपको क्या करना पड़ेगा, डिसॉल्व करना पड़ेगा। एग्जाम्पल, किसी पार्टनर की डेथ हो गई, ऐसा सोच उन्होंने partnership डीड में मेंशन किया है, या कंप्लीशन ऑफ वेंचर। समझ में आ रहा है? इतना समझ में आया? ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये आपसे वन वन मार्क में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये जो मैंने स्टार मार्क किया है, fifth point, dissolution by court, ठीक है। तो आपने चार पॉइंट्स तो देख लिए, mutual agreement, compulsory dissolution, by notice and on happening of an event. लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है dissolution बाय कोर्ट। तो ये आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछा गया है कि ऐसे कौन-कौन से कारण हैं, ठीक है, जिसके कारण कोर्ट को लगता है कि अब इस बिजनेस को बंद हो जाना चाहिए और कोर्ट ऑर्डर पास कर देती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं, कोर्ट में pass order for dissolution of firm when, तो कोर्ट कब ऑर्डर पास कर सकती है कि अब इस firm को डिसॉल्व कर देना चाहिए, इस firm को डिसॉल्व कर दो, जब पार्टनर या पार्टनर्स, ठीक है, यहाँ इसलिए मैंने ब्रैकेट में एस लिखा है, ये सिंगुलर एंड प्लूरल है, पार्टनर या partners becomes person of unsound mind, तो या तो एक या एक से ज़्यादा पार्टनर्स अनसाउंड माइंड के हो जाएं, इसका मतलब पागल हो जाए, ठीक है, मेंटली अनस्टेबल हो जाए, समझ में आ रहा है, तो वो बिल्कुल भी बिजनेस रन करने की हालत में नहीं रहेंगे और कोर्ट को लगता है कि अब ऐसी स्थिति में बिजनेस को बंद कर देना चाहिए, तो वो क्या करेगी, ऑर्डर पास कर देगी। देन पार्टनर और पार्टनर्स बिकम्स परमानेंटली इनकेपेबल। अगर पार्टनर या पार्टनर्स परमानेंटली इनकेपेबल हो गए, सपोज कुछ एक्सीडेंट हो गया, ठीक है, जिसके कारण अब वो कंप्लीटली बेड बेड रेस्ट पे चले गए, बेड रिडन हो गए, समझ में आ रहा है कि वो बेड से भी नहीं उठ सकते, या इतने ज़्यादा बीमार हो गए कि वो अब firm आके बिजनेस रन नहीं कर सकते, कोई भी एक्स वाई जेड कारण हो सकता है, कोई ऐसा रीज़न जिसके कारण पार्टनर या पार्टनर्स परमानेंटली इनकेपेबल हो गए हैं, ठीक है, कि बिजनेस रन नहीं कर सकते, तो कोर्ट क्या कर सकता है, इस केस में ऑर्डर पास कर देगा कि इस firm को, इस बिजनेस को बंद करो, डिसॉल्व करो, ठीक है। थर्ड रीजन, पार्टनर और partners is found guilty of misconduct. अगर पार्टनर या पार्टनर्स कोई गलत काम करते हुए पकड़ाए गए, ठीक है, गलत काम करते हुए पाए गए, तो यहाँ पर गिल्टी ऑफ मिसकंडक्ट अगर उनको देखा तो कोर्ट क्या करेगा, ऑर्डर पास कर देगा, डिसॉल्व करो firm को। समझ में आ रहा है। देन चौथा रीजन क्या हो सकता है, पार्टनर या partners breached partnership agreement persistently, continuously partner या पार्टनर जो है वो ब्रीच कर रहे हैं, धोखाधड़ी कर रहे हैं, ठीक है, फ्रॉड कर रहे हैं, पार्टनरशिप अग्रीमेंट जो हुआ है उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं, उसको ब्रीच कर रहे हैं बार बार, ठीक है, तो उस केस में भी कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट ऑर्डर पास कर सकता है कि firm को डिसॉल्व करो। Next, court find the dissolution to be justified. अगर कोर्ट को लगता है कि कोई भी रीजन एक्स वाई जेड, ठीक है, कोर्ट को लगता है कि ये रीजन dissolution, ये इस firm का डिसॉल्व करना जस्टिफाइड है, बिल्कुल करना चाहिए, इस कोई भी रीजन हो सकता है, ज़रूरी नहीं ये हो, कोई भी दूसरा रीजन हो सकता है। अगर कोर्ट को लग रहा है कि भाई डिसॉल्व कर देना चाहिए तो कर देना चाहिए, वो ऑर्डर पास कर देगा, ठीक है। Then business of the firm can not be carried on except at a loss. अब बिजनेस ऑफ द firm जो हम कर रहे हैं, बिजनेस जो कर रहे हैं यहाँ पर, तो वो कंटिन्यूसली लॉस ही हो रहा है। अब आगे भी पता है कि फ्यूचर में अगर बिजनेस को रन किया तो सिर्फ और सिर्फ लॉस ही होने वाला है, प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे, तो उस केस में भी क्या कर सकता है, कोर्ट ऑर्डर पास कर सकता है कि firm को बंद करो। समझ में आ रहा है? तो ये सारे चीज़ें आपके, ये सारे रीजंस हैं। तो ये आपका क्वेश्चन थ्योरेटिकल उसमें पूछा जा सकता है कि dissolution बाय कोर्ट किन किन कारणों से होता है, तो आपको ये सारे कारण पता होने चाहिए, ठीक है। अनसाउंड माइंड, अगर पार्टनर या पार्टनर्स अनसाउंड माइंड के हो गए हों, परमानेंटली इनकेपेबल हो गए हों, गिल्टी ऑफ मिसकंडक्ट पाए गए हों, या पार्टनरशिप अग्रीमेंट को कंटिन्यूसली ब्रीच कर रहे हैं, या अगर कोर्ट को लगता है कि नहीं dissolution करना जस्टिफाइड है तो बिल्कुल कोर्ट की मर्जी, वो कर सकता है। बिजनेस ऑफ द firm अगर can not be carried on except at a loss, सिर्फ लॉस के अलावा अब और कुछ होगा ही नहीं इस बिजनेस में, तो यहाँ पर इसको भी बंद किया जा सकता है। तो इन सारे कारणों से कोर्ट को लगेगा तो वो बिल्कुल ऑर्डर पास कर देगा और उसमें बोलेगा कि अब firm को डिसॉल्व करो। समझ में आ रहा है? तो ये modes of dissolution of firm clear हो गए। Mutual agreement, compulsory dissolution by notice on happening of an event and dissolution by court. तो चलो जल्दी से इतना नोट कर लो, ये आपने बेसिक समझ लिया dissolution के बारे में। अब फिर इसके बाद हम इसके मेन कॉन्सेप्ट्स पे आगे बढ़ेंगे। पहले जल्दी से इसको नोट कर लो और इसमें कोई भी डाउट हो तो पूछ लो। अब आप लोगों ने बेसिक कॉन्सेप्ट्स तो समझ लिए, अब आगे बढ़ते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं ये, इनको बिल्कुल ध्यान से देखना है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं very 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 important section 48 Indian partnership act 1932, ठीक है। तो सेक्शन 48 ये बिल्कुल अच्छे से याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 में सेक्शन 48 में आपको दिया हुआ है कि किस तरह से आप Accounts का सेटलमेंट करोगे इन केस ऑफ dissolution, ठीक है। तो Accounts को किस तरह से सेटल किया जाएगा, ठीक है, क्या चीज़ें की जाएंगी, क्या प्रोसेस होगा, वो सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। तो सेटलमेंट ऑफ अकाउंट में सबसे पहला पॉइंट आपको दिया है ट्रीटमेंट ऑफ लॉसेज, ठीक है। तो लॉसेज को किस तरह से ट्रीट करोगे। अब कोई firm डिसॉल्व होने जा रही है, ठीक है, उसके जो लॉसेज हैं उनको क्या करोगे। सबसे पहले firstly paid out of profits. तो सबसे पहले जो अगर बचे कुचे पुराने प्रॉफिट्स हैं, ठीक है, उनसे आप उनको कंपनसेट करोगे, पे ऑफ करोगे। अगर उसके बाद भी लॉसेस बच जाते हैं तो उसको फिर क्या करोगे, then paid out of capitals. तो पार्टनर का जो कैपिटल पूंजी जो लगी हुई है, ठीक है, उसके थ्रू आप उसको एडजस्टमेंट करोगे, उसके थ्रू आप वापस लॉसेस को कॉम्पनसेट करोगे, उनकी भरपाई करोगे। लास्टली अगर उसके बाद भी लॉसेस बच जाते हैं तो lastly by partners in profit sharing ratio. तो यहाँ पर क्या होगा, पार्टनर्स को अपने घर के कपड़े, सामान, बर्तन सब कुछ बेचकर फिर क्या करना होगा, यहाँ पर इन लॉसेस की भरपाई करनी होगी। क्यों? क्योंकि आपने पढ़ा है, बिल्कुल बेसिक चैप्टर में पढ़ा है कि पार्टनरशिप अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है, ठीक है। तो अगर ज़रूरत पड़ी ड्यूज़ क्लियर करने के लिए तो पार्टनर्स को अपने घर के बर्तन, अपने अपना घर भी बेचना पड़ पड़ सकता है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर ट्रीटमेंट ऑफ लॉसेज में समझ में आ गया आपको। तो सबसे पहले क्या होगा, जल्दी से फर्स्टली आउट ऑफ प्रॉफिट्स। तो अगर पुराने कोई प्रॉफिट्स पड़े हुए हैं आपके पास एक्यूमुलेटेड, उसमें से आप उनको कंपनसेट करोगे। अगर उसके बाद भी लॉसेस बच जाते हैं तो then paid out of capitals. उसके बाद भी लॉसेस बच जाते हैं तो फिर पार्टनर्स को अपना घर बेचकर, अपना घर बार, अपना बर्तन, कपड़े सब कुछ बेचकर फिर उनको अपने पैसे को इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा और इन लॉसेस की भरपाई करनी पड़ेगी। कितना लाना पड़ेगा पार्टनर्स को, अपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के अकॉर्डिंगली जो भी डेफिशिएंसी हो रही होगी वो पार्टनर्स अपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में लेकर आएंगे। समझ में आ गया? तो ट्रीटमेंट ऑफ लॉसेस समझ में आ गया, out of profits, out of capital, उसके बाद भी अगर बचता है तो पार्टनर्स प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में अपने घर से लेकर आएंगे। यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। तो सेटलमेंट ऑफ Accounts में हमने ट्रीटमेंट ऑफ लॉसेस देख लिया। अब सेकंड देखते हैं एप्लीकेशन ऑफ असेट्स। इसका मतलब क्या है, देखो ध्यान से कहानी सुनो, बहुत सिंपल है, आपको ऑलरेडी ये चीज़ पता है, बहुत कॉमन सेंस वाली बात है।
अगर एक firm है, एक बिजनेस है, ठीक है, अब क्या हो रहा है, ये क्या हो रही है, ये डिसॉल्व हो रही है, ये बंद हो रही है, ठीक है। तो इसको क्या प्रोसेस होगा, एक बेसिक कॉमन सेंस लगाओ, एक firm है, अब वो बंद होने जा रही है, तो क्या होगा, इसके जो असेट्स होंगे, इसके जितने भी असेट्स होंगे, मशीनरी, फर्नीचर, कंप्यूटर, ठीक है, एक्स वाई जेड जितने भी असेट्स हैं, इन सबको ये firm क्या करेगी, बेचना स्टार्ट करेगी, ठीक है। इन सबको बेचने के बाद जो पैसा आएगा, असेट्स को बेच दिया, उससे जो पैसा आया, उस पैसे से वो अपने लोन चुकाएगी, अपने लाइबिलिटीज़ को पे ऑफ करेगी, अपने क्रेडिटर्स, अपने जितने भी बैंक से लोन लिए हुए हैं या दूसरों से लोन लिए हुए हैं, बैंक ओवरड्राफ्ट हो सकता है, बहुत सारी लाइबिलिटीज़ हो सकती है, ठीक है, तो उन लाइबिलिटीज़ को पे ऑफ करेगी, ठीक है। तो बेसिकली क्या होने वाला है, असेट्स को बेचेगी और उससे क्या मिलेगा, कैश मिलेगा, जिससे वो अपनी जो लाइबिलिटीज़ हैं उनको पे करेगी। तो बिल्कुल बेसिक कहानी है, बेसिक आपको प्रोसेस पता है। अब यहीं पर लाइबिलिटीज़ को पे तो करेगी, लाइबिलिटीज़ में आपने देखा होगा बैलेंस शीट में बहुत सारे आइटम्स होते हैं, ठीक है, तो असेट्स को बेचा, अब लाइबिलिटीज़ को पे करना स्टार्ट किया, लेकिन किस सीक्वेंस में, किसको पहले देना है, किसको पहले, किसका बोझ पहले हमें उतारना होगा, ठीक है, किसका लोन पहले सर से उतारना होगा, ये सीक्वेंस आपको दिया हुआ है सेक्शन 48 में, ठीक है। तो यही आपको बता रहा है एप्लीकेशन ऑफ असेट्स। तो देखो बिल्कुल ध्यान से यहाँ पर, तो यहाँ पर एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, जैसे यहाँ पर firm है, ठीक है, अब firm ने अपने असेट्स बेचे, ठीक है, असेट्स बेचे, कितने के बेचे, सपोज आपको मिल गए 25 लाख रुपए, तो असेट्स बेच दिए 25 लाख रुपए के। अब ये 25 लाख रुपए असेट्स बेच के आ गए firm के पास। अब अपने लाइबिलिटीज़ को वो कैसे चुकाएगी, अपने लाइबिलिटीज़ को कैसे पे ऑफ करेगी, तो देखो सबसे पहले तो आपको बोला गया है कि रियलाइजेशन एक्सपेंसेस जो भी होंगे, जो भी खर्चे हैं, ठीक है, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस है, सबसे पहले उनको पे ऑफ करना है। समझ में आ रहा है? तो जनरली रियलाइजेशन एक्सपेंसेस क्या होते हैं, जो आपके dissolution के प्रोसेस से रिलेटेड जो खर्चे हो रहे हैं वो आप बेसिकली यहाँ रियलाइजेशन एक्सपेंसेस में दिखाते हो, ठीक है। तो रियलाइजेशन एक्सपेंसेस सबसे पहले आपको ये पैसा जो आपको सबसे पहले रियलाइजेशन एक्सपेंसेस में डालना होगा। देन उसके बाद जिन लोगों की भी आउटसाइड लाइबिलिटीज है सिक्योर्ड, ठीक है, उनको देंगे। देन आउटसाइड लाइबिलिटीज जो अनसिक्योर्ड है उनको देंगे। देन पार्टनर्स का जो लोन चल रहा है firm में, ठीक है, पार्टनर्स से जो firm ने लोन लिया है तो पार्टनर्स को उनका लोन वापस करेंगे। उसके बाद भी अगर पैसे बच जाते हैं तो पार्टनर्स को उनके कैपिटल अकाउंट की जो पूंजी है वो वापस करेंगे। समझ में आ रहा है? तो समझ में आ रहा है सीक्वेंस, किस सीक्वेंस में आप लाइबिलिटीज़ को वापस कर रहे हो, अपने सर से बोझ उतार रहे हो।
ठीक है। एंड अगर उसके बाद भी पैसा बच जाता है तो residue if any among partners in profit sharing ratio, अगर कोई रेसिड्यू बच जाता है तो फिर वो पार्टनर्स को दे देंगे उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, ठीक है, जो कि जनरली होता नहीं है। क्यों? क्योंकि जनरली यहाँ पर क्या होता है, dissolution के समय आपको कम प्राइजेस पे जल्दी जल्दी अपने एसेट्स निकालने हैं, सेल आउट करना है, तो कम प्राइजेस पे ही आपको बेचने पड़ते हैं। समझ में आ रहा है? तो आपको जनरली यहीं पर आपकी आते आते कहानी खत्म हो जाती है, पैसे खत्म हो जाते हैं, ठीक है। बट आपको पूरा प्रोसेस दिया हुआ है थ्योरेटिकली कि क्या प्रोसेस आपको अपनाना है, तो बिल्कुल इसको इस तरह से सम-, समझ लो। यहाँ पर इमेजिन करो कि एक firm है, ठीक है, और firm ने एसेट्स बेच दिए, अब यहाँ पे लाइन में सब लोग लगे हुए हैं, ठीक है। अब लाइन में ये सीक्वेंस इनको मेंटेन करना होगा। सबसे पहले रियलाइजेशन एक्सपेंसेस के लिए, ठीक है, तो बिल्कुल इसको ऐसे इमेजिन करो कि लोग खड़े हैं क्या, कटोरा लेके, तो इसको हम ऐसा बना लेते हैं तो आपको ये ड्राइंग हमेशा याद रहेगी, ठीक है। तो लोग कटोरा लेके खड़े हैं कि हमारा पैसा वापस करो, firm बंद हो रही है, ठीक है। अगर आपने सपोज किसी बिजनेस में पैसा लगाया हुआ है, किसी को लोन दिया है और उनका बिजनेस अगर बंद हो रहा है, तो सबसे पहले आपको क्या चिंता होगी कि आपका पैसा आपको वापस मिलेगा कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर इस सीक्वेंस में firm को पैसा देना होगा। firm ने अपने एसेट्स बेचे, उससे पैसा आया, ठीक है। अब सबसे पहले किसको देंगे, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस को देंगे, ठीक है। सारे खर्चों के रियलाइजेशन एक्सपेंसेस के अगेंस्ट ये पैसा खर्च किया जाएगा। उसके बाद पैसा बचता है तो आउटसाइड लाइबिलिटीज जो सिक्योर्ड है, सिक्योर्ड मतलब क्या, आपने पढ़ा है secured liabilities, loan secured, unsecured loans क्या होता है। सिक्योर्ड लोन्स बेसिकली क्या होता है, जो जिसके अगेंस्ट आपने कोई सामान या कोई असेट गिरवी रखवाया हो। कई बार बैंक से आप जो लोन लेते हो आपको उसके अगेंस्ट अपना कोई असेट मॉर्टगेज करवाना पड़ता है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर सिक्योर्ड लोन वो हो जाएगा, ठीक है, कि ऐसे आउटसाइड लाइबिलिटी जिसके अगेंस्ट आपने कुछ भी असेट आपने गिरवी रखवाया हो या प्लेज पे रखवाया हो। आउटसाइड लाइबिलिटीज जो कि अनसिक्योर्ड है, मतलब जिनके अगेंस्ट कुछ भी आपने सिक्योरिटी नहीं रखवाई है, तो थर्ड नंबर उनका आएगा। तो सबसे पहले firm क्या करेगी, जो खर्चे हो रहे हैं पहले उन खर्चों को करो, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस को निपटाओ। देन सेकंड आउटसाइड लाइबिलिटीज जो सिक्योर्ड है उनको, उनका बोझ उतारो। फिर आउटसाइड लाइबिलिटीज जो अनसिक्योर्ड है उनका बोझ उतारेगी। उसके बाद firm अब जाके सारी लाइबिलिटीज जब पे ऑफ हो गई, अब पार्टनर की बारी आएगी। तो सबसे पहले पार्टनर का जो लोन चल रहा है तो उस लोन को पहले पे ऑफ करेगी। उसके बाद भी अगर पैसा बचता है तो उसके बाद उनके कैपिटल में जो पूंजी का जो बैलेंस है उसको वापस करेगी, क्योंकि जो पार्टनर्स ने firm में कैपिटल इंट्रोड्यूस किया है वो भी लाइबिलिटी है एक तरह से, जो firm को उनको वापस करनी होगी, ठीक है। उसके बाद भी अगर पैसा बच जाता है तो उसके बाद वो पार्टनर्स को बचा हुआ पैसा बांट देगी residue in profit sharing ratio. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको सीक्वेंस बिल्कुल याद होना चाहिए, ठीक है, तो याद कर लो जल्दी से। सबसे पहले रियलाइजेशन एक्सपेंसेस, फिर आउटसाइड लाइबिलिटी सिक्योर्ड, फिर आउटसाइड लाइबिलिटी अनसिक्योर्ड, उसके बाद कौन खड़ा होगा लाइन में, उसके बाद होंगे हमारे पार्टनर्स, पार्टनर को लोन देंगे, उनका लोन वापस करेंगे, उसके बाद पार्टनर का कैपिटल अकाउंट वापस करेंगे और उसके बाद रेसिड्यू जो बचेगा वो पार्टनर्स को प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट देंगे। तो जल्दी से ये नोट कर लो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो सेक्शन 48 में आपको ये दो चीज़ें समझनी थी। सबसे पहले सेटलमेंट ऑफ Accounts में आपको ट्रीटमेंट ऑफ लॉसेस किस तरह से करना है, लॉसेस का भरपाई, लॉसेस का कॉम्पनसेशन किस तरह से होगा, सबसे पहले out of profits, out of capital and then lastly अगर उसके बाद भी लॉस कंपनसेट नहीं हो पा रहे हैं पूरी तरह तो पार्टनर्स अपने घर से लेकर आएंगे प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। एंड एप्लीकेशन ऑफ असेट्स के लिए जो कटोरा लेके लोग खड़े रहेंगे, आपके जो भी लाइबिलिटीज़ वाले क्रेडिटर्स वाले जो लोग हैं, ठीक है, वो खड़े रहेंगे। आपको अपने असेट्स बेचने हैं, firm अपने असेट्स बेचेगी, उससे जो पैसा आएगा वो सीक्वेंस में उनको उनका पैसा वापस करती जाएगी, वो लाइबिलिटी को पे ऑफ करती जाएगी। ठीक है, तो ये चीज़, ये डायग्राम को हमेशा याद रखना, ये आपके बहुत काम में आने वाला है। अब सेक्शन 48 देखने के बाद एक और बड़ा इजी सा सेक्शन है, सेक्शन 49 इंडियन Partnership एक्ट 1932 का। तो सेक्शन इंडियन Partnership एक्ट 1932 में आपने सेक्शन 48 अच्छे से देख लिया कि सेटलमेंट ऑफ Accounts का क्या प्रोसेस है। अब यहाँ पर एक छोटी सी आपको जानकारी है जो सेक्शन 49 में दी गई है, इसको बिल्कुल ध्यान से देखो, बहुत सिंपल है। फर्म्स डेट, फर्म्स डेट क्या होता है? ऐसी डेट जो firm की है, ठीक है, बेसिकली फर्म्स डेट मतलब debt owned by firm to outsiders. इसका मतलब जैसे आप firm ने बैंक लोन लिया है अपने बिजनेस को रन करने के लिए, क्रेडिटर्स हैं, तो ये सारी firm की डेट है, firm की उधारियां हैं, ठीक है, जो firm ने लेकर रखी हुई है। समझ में आ रहा है? प्राइवेट डेट क्या हो जाएगा? ऐसी डेट जो प्राइवेट है, मतलब पार्टनर्स की खुद की है, पर्सनल है, ठीक है, तो debt owned by partners in personal capacity. जैसे एग्जाम्पल, पार्टनर ने कोई कार खरीदी अपने लिए, खुद के लिए, ठीक है, तो आपको ये चीज़ firm और पार्टनर को अलग-अलग तरह से देखना होगा, दोनों एक इंसान नहीं है, सेपरेट लीगल एंटिटी है दोनों की, ठीक है, तो आपको उस कॉन्टेक्स्ट में इसको देखना होगा। तो firm की डेट मतलब जो firm ने उधारियां ली हुई हैं लोगों से या बैंक से लोन लिया हुआ है, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है। प्राइवेट डेट मतलब पार्टनर्स की खुद की जो उधारियां हैं, पर्सनल उधारियां हैं, जैसे उसने कार खरीदी तो कार के लिए उसने लोन लिया है, कार लोन चल रहा है, जिस घर में वो रह रहा है उसके लिए उसने कुछ लोन लिया हुआ है, या किसी और से कोई उधारी ली हुई है, ठीक है, तो वो प्राइवेट डेट किसकी हो जाएगी? वो पार्टनर की हो जाएगी। समझ में आ गया? तो firm डेट मतलब firm की उधारी, प्राइवेट डेट मतलब पर, पा, पार्टनर की उधारी। समझ में आ गया इतना? अब इसका क्या एडजस्टमेंट होगा, तो देखो यहाँ पर यूटिलाइजेशन ऑफ फर्म्स प्रॉपर्टी।
तो firm की जो प्रॉपर्टी है, इसका मतलब firm के जो असेट्स हैं, एग्जाम्पल लैंड एंड बिल्डिंग, ठीक है, प्लांट एंड मशीनरी जो है, कंप्यूटर्स हैं, ये सब किसके हो गए, firm के असेट्स, ठीक है। पार्टनर की प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, पार्टनर की प्रॉपर्टी उसका खुद का घर, उसकी कार, ठीक है, उसके सोफे, फर्नीचर, ठीक है, उसके घर के बर्तन, उसकी वाइफ की ज्वेलरी, ये सारे किसके हो गए, पार्टनर्स की प्रॉपर्टी हो गई। समझ में आ रहा है? तो अब यहाँ पर क्या बोला गया, एक बहुत सिंपल सी और बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात बोली गई है। firm की अगर प्रॉपर्टी है, ठीक है, तो firm की अगर प्रॉपर्टी को बेच के जो भी पैसा मिलेगा उससे सबसे पहले firm की उधारी चुकाई जाएगी, और उसके बाद अगर सारी उधारी चुकाने के बाद भी अगर प्रॉपर्टी का पैसा बचता है, प्रॉपर्टी बचती है, तो उसके बाद फिर पार्टनर की उधारियां चुकाई जाएंगी। समझ में आ रहा है? तो dissolution के टाइम पे क्या होगा, जो firm की प्रॉपर्टी है उसको बेचकर जो पैसा मिलेगा तो सबसे पहले firm की ही उधारी चुकाई जाएगी, उसके बाद अगर बच गया तो फिर प्राइवेट डेट को चुकाया जाएगा। समझ में आ रहा है? इसी तरह से पार्टनर की जो प्रॉपर्टी है, तो पार्टनर की अगर प्रॉपर्टी, पर्सनल प्रॉपर्टी बेचते हैं, उसका घर बेच दिया, कार बेच दी, तो सबसे पहले जिसकी प्रॉपर्टी उसकी उधारी चुकाई जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर पार्टनर की प्रॉपर्टी है तो सबसे पहले private debt, that is partner की डेट को चुकाया जाएगा, उसकी पर्सनल उधारियों को चुकाया जाएगा, उसके बाद अगर बचता है तो फिर firm की उधारियों को चुकाया जाएगा। समझ में आ रहा है? क्लियर हो गया ये? ठीक है, तो फर्म्स प्रॉपर्टी और पार्टनर्स प्रॉपर्टी का यूटिलाइजेशन समझ में आ गया। तो यहाँ पर ये देखो एक इंपॉर्टेंट बात है, जिसकी प्रॉपर्टी है उसका डेट सबसे पहले हम पे करेंगे, फर्स्ट पे करेंगे, तो जिसकी प्रॉपर्टी उसकी उधारी सबसे पहले चुकाई जाएगी। बस यही बोला गया है किसमें, सेक्शन 49 में। ठीक है, बहुत इजी था, कोई भी डाउट हो तो पूछ लो। अब ये सारे कॉन्सेप्ट्स देखने के बाद, ठीक है, हम देखेंगे कि किस तरह से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होने वाला है जब Partnership Frim का dissolution होता है। ठीक है, तो यहाँ पर in this chapter we have to, हमें क्या-क्या करना होगा। क्वेश्चंस में जनरली आपको क्या दिया होगा, या तो बोला जाएगा कि जर्नल एंट्रीज पास करो, ठीक है, जो भी dissolution का प्रोसेस है उसकी, या ये फॉलोइंग लेजर Accounts बनाओ, ठीक है, या आपको दोनों भी बोला जा सकता है, तो डिपेंड करता है कैसा क्वेश्चन है। तो बेसिकली इस चैप्टर में आपको क्या करना है, सिर्फ जर्नल एंट्रीज करनी सीखनी है और लेजर Accounts बनाने सीखने हैं। कौन कौन से ledger accounts? Realisation account, partners capital account, partners loan account, cash account और बैंक अकाउंट। ठीक है, तो मैम यहाँ पर कोई पीएनएल अकाउंट, रीवैल्यूएशन अकाउंट या बैलेंस शीट वगैरह नहीं बनेगा?
क्यों बनेगा? क्योंकि ये firm तो बंद हो रही है, तो हमें तो यहाँ पर क्या करना है, firm को अपना बोरिया बिस्तर समेट के जाना है, ठीक है। उसकी firm बिजनेस डिसकंटिन्यू हो रहा है, बंद हो रहा है, तो यहाँ पर बैलेंस शीट तो बनेगी नहीं। अब जो सब कुछ है उसको खत्म करना होगा, समझ में आ रहा है, उसका पूरा रियलाइजेशन करना होगा। यहाँ पर हम रीवैल्यूएशन अकाउंट नहीं बनाते, यहाँ पर हम क्या बनाते हैं, अभी तक आपने admission, retirement, death of a partner में रीवैल्यू किया एसेट्स एंड लाइबिलिटीज को, बट यहाँ पर असेट्स एंड लाइबिलिटीज को रियलाइज करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सारे अकाउंट सेटल करना है। बेसिकली क्या करना है देखो जरा, बहुत सिंपल सी बात है। आप ऐसा एग्जाम्पल ले लो, जैसे आप अभी एक रेंटेड हाउस में रह रहे हो, ठीक है, एक घर में रह रहे हो जहाँ पे आप रेंट पे करते हो, ठीक है, पर्टिकुलर एक सिटी में, जैसे आप सपोज रह रहे हो कहाँ पे, इंदौर में रह रहे हो। अब आपका सपोज आपकी जॉब लग गई या आपको मूव करना है, आपको सपोज क्या करना है, अब आपको मुंबई शिफ्ट होना है, समझ में आ रहा है। तो अभी आप इंदौर में रहते हो, अब आपको मुंबई शिफ्ट होना है, तो क्या करना होगा, अभी आज जिस आप फ्लैट में रह रहे हो, जिस घर में रह रहे हो, अपना सामान बेचोगे, ठीक है, तो सारे सोफ़ा, फर्नीचर, बर्तन, कपड़े, जो भी यहाँ पर एक्स वाई जेड आपकी इस चीज़ से रिलेटेड है वो सब बेचोगे यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद क्या करोगे, जो भी बेच के पैसा आया उससे आप अपने जितने भी बिजली का बिल वगैरह पे करना है, रेंट बचा हुआ पे करना है, वो सब पेमेंट करके, अगर किसी से उधारी ली है, किसी शॉपकीपर से, किराने वाले से, वो सारी उधारियाँ कंप्लीट करके देन आप क्या करोगे, फिर नई सिटी में मूव कर जाओगे। समझ में आ रहा है? तो आपने क्या किया बेसिकली, अपने असेट्स को बेचा, उससे जो पैसे आए आपने अपने ड्यूज़ क्लियर किए, उधारियाँ क्लियर की, बिल्स पेमेंट किए, खर्चे पेमेंट किए, और उसके बाद आपने यहाँ से पूरा अपना बोरिया बिस्तर समेट लिया। समझ में आ रहा है? बिल्कुल सेम टू सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी dissolution ऑफ अ firm में होगा। तो ये हमारी firm है, बेसिकली ये क्या करेगी, firm जो है, firm के जो असेट्स हैं, ठीक है, और firm की क्या होंगी, लाइबिलिटीज। तो firm क्या करेगी, अपने असेट्स को बेचेगी, ठीक है, असेट्स को बेचेगी तो उससे क्या मिलेगा, कैश मिलेगा। असेट्स को बेचा आपने, plant and machinery, furniture, computers, ये सब बेचे और उसको बेचकर कैश मिला, ठीक है, पैसा मिला। उस पैसे से आप क्या करोगे, आपकी जो लाइबिलिटीज है, ठीक है, जो बोझ है सर पे, जो उधारी है, उसको चुकाओगे। समझ में आ रहा है? तो ये जो पूरा प्रोसेस है, ठीक है, इस प्रोसेस को हम कहाँ रिकॉर्ड करते हैं, रियलाइजेशन अकाउंट में, ठीक है। तो अभी आप देखोगे आगे रियलाइजेशन अकाउंट में आप असेट्स एंड लाइबिलिटीज को किस तरह से पूरा, ये पूरा सेटलमेंट करते हो असेट्स एंड लाइबिलिटीज का। समझ में आ रहे हो? ठीक है, उस तरह से उसी के बाद पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कैसे बनेगा, partners loan account, cash account, bank account, ये सारे लेजर अकाउंट्स बस इंपॉर्टेंट होंगे dissolution ऑफ अ firm के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कोई भी बैलेंस शीट वगैरह नहीं बनानी है, क्योंकि यहाँ पे firm हमारी डिसॉल्व हो रही है, खत्म हो रही है।
क्लियर हो गया इतना? तो इस चैप्टर में समझ में आ गया जर्नल एंट्रीज और लेजर Accounts क्या क्या आपको बनाने हैं। चलिए, तो अब जर्नल एंट्रीज पे जाने से पहले, ठीक है, बेसिक मैं एक बेसिकली इस चैप्टर का क्रक्स आपसे डिस्कस करने वाली हूँ, ठीक है। तो ये अगर आपने ये अभी ध्यान दे दिया अगले 10-15 मिनट, तो आप ये समझ जाना कि आप समझ गए कि इस चैप्टर में आपको क्या करना है, ठीक है। आपको अच्छे से पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा। बस अभी अगले 10-15 मिनट पूरा अपना फोकस यहीं पर लगाना है। अब ध्यान से देखो, ये एक firm है, ठीक है, इसकी बैलेंस शीट दी हुई है आपको, ठीक है। अब ये firm क्या कर रही है, अपना बोरिया बिस्तर समेट रही है, ठीक है, firm डिसॉल्व हो रही है। तो यहाँ पर क्या करना होगा, ध्यान से देखना। सबसे पहले जितने भी असेट्स हैं जो आप मार्केट में बेच सकते हो, तो हम बैलेंस शीट को बेसिकली हमें क्या करना है, एक एक आइटम को खाली करते जाना है, ठीक है। ये बेसिकली समझ लो ये आपके बैलेंस शीट में आइटम्स हैं, आपको बोरे बना बना के ये सब मार्केट में सेल आउट करते जाना है असेट साइड से, और लाइबिलिटी साइड को पे ऑफ करते जाना है, ठीक है। समझ में आ रहा है, इतना क्लियर हो गया? चलो अब मुझे जरा असेट साइड में बता दो, असेट साइड में क्या क्या दिख रहा है। Cash, fixed asset, current asset and ये आपका advertisement suspend, deferred revenue expenditure, PNL account, that is कचरा आइटम्स, ठीक है। कचरा आइटम्स that is हमारे अक्यूमुलेटेड लॉसेस वगैरह जो है, जो हमने राइट ऑफ नहीं किए हैं, ये आपके दिख रहे हैं। तो अब यहाँ पर इनमें से कौन से आइटम्स आप मार्केट में बेच सकते हो जिनके बदले आपको पैसा मिलेगा? कैश को बेच सकते हो क्या? कैश को बेचने का कोई सेंस है क्या? आप कभी मार्केट में निकलते हो, बोलते हो अरे ये ले लो, सौ रुपये ले लो, हज़ार रुपये ले लो, कैश को तो बेच नहीं सकते, ठीक है। हाँ, फिक्स असेट्स जो भी आपके होंगे इसमें, ठीक है, एक सौ पचास रुपए के जैसे फिक्स असेट्स हैं, इनको आप बेच सकते हो। करंट असेट्स को बेच सकते हो, ठीक है। तो अब इनमें से जो जो आइटम्स आप बेच सकते हो उनका आपने क्या बनाया, उनको आपने एक डब्बे में पैक किया, उनका एक, उनकी एक बोरी बनाई और उनको आप लेके चले कहाँ पे, मार्केट में बेचने के लिए, ठीक है। तो अब बेसिकली क्या किया आपने, ये बैलेंस शीट से आइटम्स हटा दिए, हटा दिए और इसको कहाँ पे भर देंगे, हटाकर बोरे में भर लेंगे, ठीक है। तो बेसिकली इनको हम क्या करने वाले हैं, असेट्स को मारेंगे और इसको बोरे में भरेंगे, दैट इज रियलाइजेशन अकाउंट में हम ट्रांसफर करते जाएंगे, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, क्या बताया था कि जो पूरा प्रोसेस है इसको हम कहाँ से रूट करते हैं, रियलाइजेशन अकाउंट से रूट करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, सबसे पहला स्टेप क्या होगा कि जितने भी असेट्स हैं जो आप मार्केट में बेचने वाले हो, ठीक है, उनको आप क्या कर दो, मार दो और रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर कर दो। तो यहाँ पर क्लियरली असेट्स का बैलेंस क्या होगा, डेबिट बैलेंस होता है। मारने के लिए क्या करना पड़ेगा, असेट्स को क्रेडिट करना पड़ेगा, तो डेबिट क्या हो जाएगा, रियलाइजेशन अकाउंट। समझ में आ रहा है? इसको एक बोरे की तरह इमेजिन कर लो आप, ठीक है। तो बेसिकली क्या, क्या कर रहे हो, मार मार के इसको बोरे में भर रहे हो। चलो, तो फिक्स्ड असेट्स को उठाया, यहाँ पर डाल दिया टू फिक्स्ड एसेट।
ठीक है, कितना हो जाएगा? 150। समझ में आ रहा है? और यहां पर क्या हो जाएगा? टू करंट असेट्स, कितना हो गया? 200। समझ में आया? तो ये जो दो आइटम्स आप मार्केट में बेच सकते थे उनको आपने उठाया और उसको आपने बैलेंस शीट से निकाला और रियलाइजेशन अकाउंट में डाल दिया, दैट इज आपने बोरे में डाल दिया। इतना क्लियर हो गया? यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है। क्या अब एडवर्टीजमेंट सस्पेंस या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर या पीएनएल अकाउंट, इनको आप बांट सकते हो? नहीं, ठीक है, क्योंकि ये कचरा आइटम्स हैं, ये कोई आपसे लेगा नहीं, ठीक है। बेसिकली क्या है ये आपके अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स हैं या अनडिस्ट्रीब्यूटेड लॉसेज हैं, सॉरी, क्योंकि असेट साइड पे दिख रहे हैं, या क्या है अक्यूमुलेटेड लॉसेज हैं जो आपने अभी तक राइट ऑफ नहीं किए। तो इसका ट्रीटमेंट बिल्कुल सेम वैसे ही होगा जैसे अभी तक होता है, that is partners capital account में राइट ऑफ करेंगे। समझ में आ रहा है इतना? तो चलो असेट साइड पे और क्या क्या चीज़ें दिख रही हैं। कैश दिख रहा है, तो कैश को तो हम बेच नहीं सकते, तो इसलिए उसको हम बोरे में नहीं भरेंगे। समझ में आ रहा है? तो इसके लिए हमने क्या बनाया, कैश अकाउंट। तो अभी हमारे हाथ में कितना कैश है, तो यहाँ पर इसको आप लिख दोगे as opening balance to balance brought down. कितना कैश है, फिफ्टी रुपीज़ है। समझ में आ रहा है? तो पचास रुपये आपके पास अभी इन हैंड है, तो आपने इसको कहाँ पे ट्रांसफर कर दिया, इसको कैश अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। तो एक एक करके देखो, हम बैलेंस शीट के सारे आइटम्स को चुन चुन के क्या कर रहे हैं, मार रहे हैं। अब नेक्स्ट असेट साइड में देखो और क्या दिख रहा था, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस, डेफर्ड रेवेन्यू। तो बेसिकली इसको क्या करोगे, इसको पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में आप क्या करोगे, राइट ऑफ करोगे। तो हमेशा जो ये आपका कचरा आइटम्स होते हैं इसको डेबिट साइड में राइट ऑफ करते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें कुछ दिया नहीं है तो हम मान के चल रहे हैं इक्वल प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हो गया। तो सौ सौ रुपये, दो सौ रुपये का टोटल आपका ये है, तो सौ सौ रुपये आप इसको ले लोगे और यहाँ पर हम लिख देंगे टू एडवर्टीजमेंट सस्पेंस, ठीक है। तो बिल्कुल असेट साइड की सारी चीज़ों का ट्रीटमेंट हो गया, समझ में आ रहा है। अब लाइबिलिटी साइड पे देखो, तो लाइबिलिटी साइड पे जो कैपिटल Accounts हैं, ठीक है, तो कैपिटल Accounts को तो आप पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट का ही ओपनिंग बैलेंस बनाओगे, तो कैपिटल Accounts पार्टनर के कहाँ चले जाएंगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, जैसा कि अभी तक हम करते आए थे, ठीक है। जो ओपनिंग बैलेंस है बिफोर एडजस्टमेंट 150 150 ये लिख लिया, ठीक है। अब आउटसाइड लाइबिलिटीज, तो ये वो लाइबिलिटीज हैं जिनको आपको चुकाना है, जिनको आपको पे ऑफ करना है, ठीक है। असेट्स को बेच के जो पैसा आएगा उसको आपको चुकाना है लाइबिलिटीज को। तो इसीलिए इन लाइबिलिटीज को भी हम मार के कहाँ ले जाते हैं, अपने बोरे में, दैट इज रियलाइजेशन अकाउंट में, ठीक है। तो अब क्लियरली लाइबिलिटीज का क्या बैलेंस होता है, क्रेडिट बैलेंस। मारने के लिए क्या करेंगे, डेबिट, तो क्रेडिट क्या हो जाएगा, रियलाइजेशन अकाउंट। इसलिए रियलाइजेशन अकाउंट के क्रेडिट साइड में हम लिख लेंगे बाय आउटसाइड या करंट लाइबिलिटीज, ठीक है, कितना हो गया, सौ रुपये। तो आपने ये भी मार दिया और आपने तीन सौ रुपये भी यहाँ से कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए। ठीक है, अब सिर्फ लास्ट में क्या बचा है, देखो आपका रिजर्व बचा है। ठीक है, तो यहाँ पर क्लियरली रिजर्व क्या होता है, रिजर्व एक गुल्लक होती है। बेसिकली क्या होता है, आपका प्रॉफिट का एक हिस्सा होता है, पार्ट ऑफ प्रॉफिट होता है जो आपने अलग से रखा है, सेट असाइड करके रखा है, ताकि फ्यूचर में ज़रूरत पड़े तो हम काम में ले लेंगे। जैसे हम अपनी अभी अपनी गुल्लक बना के रखते हैं, तो उसी तरह से रिजर्व भी एक गुल्लक है। ठीक है, तो इसको तो आपको कुछ पे ऑफ करना नहीं है। ठीक है, ये बेसिकली पार्ट ऑफ प्रॉफिट्स ही है, तो इसीलिए इसका भी ट्रीटमेंट बिल्कुल वैसा ही होगा जैसा अभी तक होता आया है। That is reserve cake item है, तो केक आइटम को हम क्या कर देंगे, पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो यहाँ पर क्लियरली बाय रिजर्व्स आ जाएगा और दो सौ रुपये हैं, हंड्रेड हंड्रेड डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे इक्वली। समझ में आई यहाँ तक कहानी? ठीक है, तो बिल्कुल मैंने बेसिक आइटम्स लिए हुए हैं, थोड़ा सा ऊपर नीचे एक दो चीज़ें नहीं, आपकी स्पेशल चीज़ें ऐड हो सकती हैं जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे, बट एक ओवरऑल जो आपका क्वेश्चन रहेगा वो यही इसके अराउंड ही घूमेगा। समझ में आ रहा है? तो अगर आपने ये पूरा कॉन्सेप्ट अभी समझ लिया तो आपको सारा समझ में आ जाएगा कि कहाँ से क्या क्या हो रहा है। ठीक है, पूरा प्रोसेस क्या होने वाला है, किस तरह से आपको रूट करनी है चीज़ें। समझ में आया? चलो, तो यहाँ पर जल्दी से अभी तक जो किया जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। लाइबिलिटी साइड से और असेट साइड से पहले हमें जो चीज़ें वो उठानी होंगी असेट साइड से जो मार्केट में बेची जा सकती हैं। ठीक है, तो उनको उठाएंगे और बोरे में डाल देंगे यहाँ पर रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट साइड में मार्केट। ठीक है, उसी तरह से लाइबिलिटीज साइड में वो आइटम्स जिनको हमें पे ऑफ करना है, चुकाना है, जिनकी उधारी, ठीक है, उनको उठाएंगे और उनको मार के लेके जाएंगे कहाँ, रियलाइजेशन अकाउंट में। तो ये सारे आपके मार दिए आपने बैलेंस शीट के आइटम्स। अब असेट साइड में जो कैश होगा वो हमारा ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा कैश अकाउंट का। <clears throat> ठीक है, उसके बाद जो आपका कचरा आइटम्स है उसको आप जैसे करते आए थे अभी तक राइट ऑफ कर दोगे पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में। ठीक है, लाइबिलिटी साइड पे जो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट का बैलेंस दिया है इसको आप एज ओपनिंग बैलेंस ले लोगे जैसे अभी तक करते थे। ठीक है, रिजर्व या जो केक आइटम्स हैं आपके उनको आप जैसे अभी तक डिस्ट्रीब्यूट करते थे पार्टनर्स में वैसे ही डिस्ट्रीब्यूट करोगे। इतना समझ में आ गया, यहाँ तक कहानी क्लियर हुई। ठीक है, तो पहले इतना नोट करो और फिर हम आगे बढ़ेंगे। जल्दी से देख लो अभी तक कोई डाउट तो नहीं है। अब ये सारी चीज़ें करने के बाद अब हम असेट्स को लेके निकले, ठीक है, अपनी बोरियां लेके निकले। अब मार्केट में हमें क्या वैल्यू मिली, मार्केट में हमें फिक्स असेट्स में बोला गया, हमें एक कस्टमर आया, उसने बोला कि मैं आपके जो डेढ़ सौ रुपये के असेट्स हैं उनको सौ रुपये में खरीदने के लिए रेडी हूँ, ठीक है। तो इफ 150 के असेट्स जब आपको सौ रुपये में मिलेंगे तो आपको क्या मिलेगा उसके बदले, कैश मिलेगा सौ रुपये, ठीक है। तो कैश अकाउंट डेबिट होगा, लेकिन क्रेडिट क्या होगा, क्रेडिट भी रियलाइजेशन अकाउंट ही होगा। समझ में आ रहा है? तो मैं आपको ये चीज़ बताना चाहती हूँ, सबसे पहले फर्स्ट स्टेप क्या होगी कि आपको जो असेट्स बेचे जा सकते हैं और जिन लाइबिलिटीज़ को आपको पे ऑफ करना है उनको आप उठाओगे बैलेंस शीट से और मार के लेके जाओगे रियलाइजेशन अकाउंट में, ठीक है। दूसरा स्टेप क्या होगा रियलाइजेशन अकाउंट में, अब आप रियलाइज करोगे, रियलाइज करना स्टार्ट होगा तो पहले असेट्स को बेचोगे, तो असेट्स को बेचने से जो पैसा आएगा उसको भी आप रियलाइजेशन अकाउंट से ही रूट करोगे। समझ में आ रहा है? तो एंट्री क्या होगी, कैश अकाउंट डेबिट, कैश मिल रहा है, ठीक है, टू रियलाइजेशन अकाउंट, तो इसलिए रियलाइजेशन अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिख देंगे बाय कैश अकाउंट कितना, सौ रुपये। तो ये आपको फिक्स असेट्स की वैल्यू मिल गई। समझ में आया, इतना क्लियर हो गया। तो यहाँ पर उसके बाद करंट असेट्स, करंट असेट्स जो आपके दो सौ रुपए के थे, आपको पार्टनर जो ए था उसने बोला कि कोई बात नहीं मैं ही ले लेता हूँ करंट असेट्स, ठीक है, कितने में, 150 में ले लेता हूँ। तो यहाँ पर अब क्या लिखोगे, अब क्या कोई पैसा मिल रहा है, नहीं मिल रहा, लेकिन ए आपसे लेने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर ये असेट भी रियलाइज हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए आप क्रेडिट साइड में देखो ध्यान से, कुछ नहीं करना है, असेट्स को मारोगे डेबिट साइड में, लाइबिलिटीज को मारोगे क्रेडिट साइड में। अब जब असेट्स को बेच के पैसा मिलेगा तो वो यहाँ पर आ जाएगा, लाइबिलिटीज को जब आप पे करोगे तो वो यहाँ पर से पे करोगे, ठीक है। और अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप जर्नल एंट्री पास करके देख लो। तो अगर कैश मिल रहा है तो कैश अकाउंट डेबिट होगा, तो रियलाइजेशन अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, ठीक है। तो बाय कैश अकाउंट हंड्रेड हो गया। अब यहाँ पर पार्टनर टेक ओवर कर रहा है, पार्टनर ने बोला कि ये इसको हम मैं डेढ़ सौ रुपये में ले लूँगा करंट असेट्स को, ठीक है। तो हमने अपने बोरे में से करंट असेट्स निकाले और पार्टनर ए को देना है, तो इसलिए यहाँ पर क्योंकि कैश नहीं आया इसलिए हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, बाय एस कैपिटल अकाउंट, कितना, 150। इतना समझ में आया, ठीक है। तो क्या हुआ, जो फिक्स असेट्स डेढ़ सौ रुपये का था ये मार्केट में बिक गया सौ रुपये का, और जो करंट असेट्स थे दो सौ रुपये के वो हमारे ए पार्टनर ने टेक ओवर कर लिए, दैट इज कितने में, वन फिफ्टी रुपीज़ में। इसलिए यहाँ पर जो मार्केट में से पैसा मिला उसको हमने लिखा बाय कैश अकाउंट, और क्योंकि ये ए टेक ओवर कर रहा है इसलिए हम यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, बाय एस कैपिटल अकाउंट। इतना क्लियर हो गया, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है, सिंपल है। चलो अब यहाँ पर क्लियरली क्योंकि कैश अकाउंट डेबिट हुआ था तो कैश मिला, कितना मिला, सौ रुपये, तो इसका दूसरा इंपैक्ट कहाँ आ जाएगा, कैश या बैंक अकाउंट पे भी आ जाएगा। तो कैश अकाउंट डेबिट हुआ किसके कारण, रियलाइजेशन अकाउंट, तो टू रियलाइजेशन अकाउंट आपका हंड्रेड रुपीज़ आप लिख दोगे कैश या बैंक अकाउंट के डेबिट साइड में।
तो एक एंट्री आपकी ये हो गई, उसका दूसरा इंपैक्ट ये हो जाएगा, ठीक है। तो कैश से रिलेटेड जो जो भी ट्रांजैक्शंस होंगे रियलाइजेशन अकाउंट में, उसका यहाँ पे भी इंपैक्ट आएगा और साथ ही साथ आप उसका कैश अकाउंट में भी इंपैक्ट देते जाओगे। तो समझ में आ रहा है पूरी एंट्रीज किस तरह से फ्लो हो रही हैं, ठीक है, किस तरह से आप रूट कर रहे हो लेजर अकाउंट से। चलो अब यहाँ पर हमें, हमने अपनी असेट्स तो बेच दिए, ठीक है, जिसमें से एक तो बिक गया और एक हमारा ए ने टेक ओवर कर लिया। अब, अब बारी क्या है, अब जो पैसा मिला है हमें अपनी लाइबिलिटीज़ को पे ऑफ करना है, ठीक है। तो सपोज यहाँ पर लाइबिलिटीज़, ये जो सौ रुपये आपको देनी थी, उन्होंने बोला कि अब आप इस सौ रुपये के बदले हमें एक सौ बीस रुपये दो और बात ख़त्म करो, ठीक है। तो यहाँ पर हम अगेन कैश पे करेंगे, तो टू कैश अकाउंट वन ट्वेंटी, ठीक है। तो ये चीज़ मैं अगर आपको ऐसे बताऊं, इन असेट्स को बेच के जो पैसा आएगा वो आप यहाँ से रूट करोगे और इन लाइबिलिटीज़ को जो पे ऑफ करना है, ठीक है, तो वो आप यहाँ से रूट करोगे। इतना समझ में आ रहा है, ठीक है। क्यों यहाँ से यहाँ पर क्यों लिखोगे, क्योंकि एंट्री क्या होगी, जब आप पे करोगे तो आप लाइबिलिटीज़ वैसे नॉर्मली क्या करते हैं आप, जैसे क्रेडिटर्स को पे कर रहे हो तो sundry creditors account debit to cash account, ये एंट्री करते हैं, समझ में आ रहा है। लेकिन यहाँ पर तो आप सन्ड्री क्रेडिटर्स को मार चुके हो ऑलरेडी रियलाइजेशन अकाउंट में, तो अब ये आपकी बैलेंस शीट में तो एग्जिस्ट करते नहीं है, इसीलिए जो आप पेमेंट करोगे वो आप क्या एंट्री करोगे, realisation account debit to cash, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे सन्ड्री क्रेडिटर्स अकाउंट डेबिट नहीं होंगे, यहाँ पे रियलाइजेशन अकाउंट ही डेबिट होगा। तो चाहे जो भी लेन देन हो, पहला स्टेप क्या है, असेट्स और लाइबिलिटीज को मार के ले जाओ रियलाइजेशन अकाउंट में। दूसरा स्टेप क्या है, जो भी लेन देन हो रहा है, ठीक है, अगर लाइबिलिटीज को पे कर रहे हो वो भी रियलाइजेशन अकाउंट के थ्रू होगा, अगर आपको असेट्स के बदले पैसा मिल रहा है वो भी रियलाइजेशन अकाउंट में जाएगा, ठीक है। इसलिए मैंने आपको कहा था ये पूरा प्रोसेस, असेट्स को बेचना, उसका पैसा मिलना और उससे लाइबिलिटीज को पे ऑफ करना, ये पूरा का पूरा प्रोसेस आपका रियलाइजेशन अकाउंट में ही आएगा। समझ में आ रहा है, यहां तक क्लियर हो गया, ठीक है। कोई डाउट, कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं। चलो, तो अब ये कैश का दूसरा इंपैक्ट क्या हो जाएगा, आपने जो एक सौ बीस रुपए का कैश पे किया तो यहाँ से आपका कैश का बैलेंस कम होगा, ठीक है। तो आपका कैश क्रेडिट हो रहा है तो क्रेडिट साइड में क्या लिख देंगे, बाय रियलाइजेशन अकाउंट, ठीक है। अगर ये डिजॉल्व नहीं होती तो हम यहाँ पे क्या लिख रहे होते, बाय सन्ड्री क्रेडिटर्स लिख रहे होते, बट क्योंकि अब डिजॉल्व हो रही है तो हम सब कुछ रियलाइजेशन अकाउंट के थ्रू ही रूट करेंगे, सारा लेन देन, ठीक है, जितने भी कैश के ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं। इतना क्लियर हो गया, यहाँ तक पूरी कहानी क्लियर हो गई, ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है। अब यहाँ पर कैश का तो आपने इंपैक्ट दे दिया दोनों जगह, ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखो एस कैपिटल अकाउंट को भी आपने क्या किया है, रियलाइजेशन अकाउंट को क्रेडिट किया है, मतलब ए से आपको एक सौ पचास रुपये लेना है, किस चीज़ के लेना है, जो उसने करंट असेट टेक ओवर किया है, तो उतने अमाउंट से हम ए का कैपिटल अकाउंट क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे। तो हर चीज़ की डबल एंट्री हो रही है, देख रहे हो आप क्लियरली। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, टू रियलाइजेशन अकाउंट, ठीक है, तो जो भी आपके कैश में लेन देन हो रहा है वो रियलाइजेशन अकाउंट में तो आएगा ही, लेकिन साथ ही साथ आपका यहाँ पे कैश अकाउंट में भी रिफ्लेक्ट होगा। ठीक है, और जो भी आपके पार्टनर के थ्रू आपका लेन देन हो रहा है तो वो आपका कैपिटल अकाउंट में भी रिफ्लेक्ट होगा। समझ में आ रहा है? इतना क्लियर हो गया। चलो अब यहाँ पर हम हमारी कहानी को हम क्लोज करते हैं। तो यहाँ पर आप रियलाइजेशन अकाउंट क्लोज करो, देखो ज़रा कितना हो रहा है। तो डेबिट साइड में आपका कितना आ रहा है, 150 प्लस 200 प्लस 120, ये कितना हो गया 470। माइनस क्रेडिट साइड करो, माइनस हंड्रेड, माइनस हंड्रेड, माइनस 150, तो आपका लॉस आ गया कितना, 120। तो बाय लॉस, ठीक है, रियलाइजेशन अकाउंट में आपका लॉस आ गया 120। अब ये लॉस क्यों आया, ध्यान से देखो, कौन बता सकता है कि ये लॉस क्यों आया 120 रुपए का यहाँ पर? अगर आपने ध्यान से ऑब्जर्व किया होगा तो देखो हमारे असेट्स की जो वैल्यू थी, क्या होता है जब भी firm डिसॉल्व होती है, है ना, अब firm को जल्दी जल्दी अपना बोरिया बिस्तर समेटना है, जैसे आपको दूसरे लोकेशन पे शिफ्ट होना है जैसे, तो आप क्या कर रहे हो, अपना सारा फर्नीचर ये सब बेच रहे हो, तो सबको पता है कि ये जल्दी में है, ठीक है, तो लोग आपका क्या करते हैं, फ़ायदा उठाएंगे। लोग बोलेंगे कि अभी इसमें इतने में ही दे सकते हैं हम आपको, सस्ते में आपके सारे असेट्स ले लेंगे, ठीक है। जो लाइबिलिटीज़ है वो बोलेंगे आप हमको ज़्यादा पे करो, क्योंकि अब उनको दिख रहा है कि firm तो डिसॉल्व हो रही है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर इसको इस तरह से समझ लो कि जो भी असेट्स हैं, देखो 150 का असेट था, वो कितने में बिका, 100 में ही बिक पाया, तो 50 रुपये का देखो लॉस ये हो गया। करंट असेट्स 200 के थे, पार्टनर ने उसको ले, कितने में अग्री किया लेने के लिए, 150 में, तो 50 रुपये यहाँ का, यहाँ पर आपको नुकसान हो गया, 100 रुपये का तो नुकसान यही हो गया। आउटसाइड लाइबिलिटी 100 रुपये की थी, उसको आप पे कर रहे हो 120 रुपये, तो मतलब 20 रुपये ज़्यादा पे कर रहे हो, उसको देना तो 100 ही रुपये था, बट क्योंकि dissolution हो रहा है तो वो ज़्यादा मांग रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर 20 रुपीज़ का और नुकसान हो गया। इस तरह से टोटल 50 प्लस 50 प्लस 20, 120 का टोटल आपको लॉस हो गया रियलाइजेशन अकाउंट में। समझ में आया? यहाँ तक क्लियर हो गई, हो गई कहानी। अब बिल्कुल जैसे हम रिवैल्यूएशन अकाउंट का लॉस या प्रॉफिट, ठीक है, आप ट्रांसफ़र करते थे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, उसी तरह से इस लॉस को उठा के भी हम कहाँ ट्रांसफ़र कर देंगे, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में। तो यहाँ पर देखो कितना कितना चला जाएगा, 60 रुपये ए को बेयर करना पड़ेगा और 60 रुपये बी को बेयर, अगर इक्वल रेशियो मान रहे हैं हम तो। और यहाँ पर हम लिख देंगे टू रियलाइजेशन लॉस, ठीक है। तो रियलाइजेशन अकाउंट आपने पूरा क्लोज कर दिया, यहाँ तक कहानी क्लियर हो गई। अब आ जाते हैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट पे, ठीक है। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को क्लोज करते हैं। अब जो भी कम ज़्यादा होगा वो इनको लेकर आना पड़ेगा, तो ध्यान से देखो, ए का डेबिट साइड देखो कितना आ रहा है, 100, ए का सॉरी क्रेडिट साइड देखो कितना है, 150 प्लस उसको रिजर्व्स मिले सौ रुपए के, ठीक है, माइनस उसको एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट बेयर करना है सौ रुपए का, माइनस एक सौ पचास रुपए का उसको क्या करना है, रियलाइजेशन अकाउंट से आया दैट इज 150 रुपीज़ उसको करंट असेट्स के बदले देना है, माइनस सिक्सटी रुपीज़ का उसको लॉस बेयर करना है, मतलब अभी साठ रुपए कम पड़ रहे हैं, ठीक है, तो ए को साठ रुपए और घर से लेकर आना पड़ेगा, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, बाय कैश अकाउंट। बिल्कुल जैसे नॉर्मली हम करते थे रिटायरमेंट के केसेस में जब हम क्लोज करते थे, तो यहाँ पर भी अब पूरी firm क्लोज हो रही है, तो जो भी कम ज़्यादा है ये पार्टनर्स अपने घर से लेकर आएंगे, और अगर ज़्यादा कैपिटल अकाउंट आ रहा है तो अपने घर लेकर जाएंगे। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर देखो कितना हो रहा है आपका, hundred plus one fifty plus sixty, ये हो जाएगा टोटल तीन सौ दस, ये आपका आ जाएगा बैलेंसिंग फिगर, ठीक है, ये भी हो जाएगा आपका तीन सौ दस। इतना समझ में आ गया? अब बी का ध्यान से देखो, बी को कैपिटल वापस करना है firm को 150 प्लस रिजर्व्स का देना है उसको 100 rupees, minus advertisement suspense account जो वो बेयर करेगा सौ रुपये, माइनस साठ रुपये का लॉस ऑन रियलाइजेशन बेयर करेगा, तो टोटल 90 रुपीज़ से अभी उसका कैपिटल अकाउंट ज़्यादा आ रहा है, तो ये क्या करेगा, यहाँ पर उतना कैश घर लेके चला जाएगा, तो टू कैश अकाउंट, ये आ जाएगा बैलेंसिंग फिगर, ठीक है, ये हो गया आपका 250 और ये भी आपका हो जाएगा 250। इतना समझ में आया? अब जो कैश ए लेकर आ रहा है, ठीक है, तो firm को कैश मिल रहा है तो कैश उतने से बढ़ जाएगा। एंट्री क्या हो जाएगी, cash account debit to A's capital account, यही एंट्री हो रही है, तो इसलिए साठ रुपए का कैश का इंपैक्ट यहाँ आ जाएगा। तो कैश का जहां कहीं भी इंपैक्ट आएगा, चाहे रियलाइजेशन में हो चाहे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में हो, उन सारों का इंपैक्ट यहाँ आपका ओवरऑल कैश या बैंक अकाउंट पे भी पड़ेगा। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, टू एस कैपिटल अकाउंट, ठीक है। अब बी नाइन्टी रुपीज लेके जा रहा है तो आपका कैश कम होगा, तो कैश के क्रेडिट साइड पे लिख देंगे बाय बीस कैपिटल अकाउंट, ठीक है। तो इस तरह से आप ध्यान से देखो, पचास रुपए आपका ओपनिंग बैलेंस था, प्लस सौ रुपए आपको मिले किस चीज़ के अगेंस्ट, फिक्स असेट्स के अगेंस्ट मिले, प्लस ए साठ रुपए का कैश लेकर आया, माइनस एक सौ बीस रुपये आपने क्रेडिटर को लाइबिलिटीज़ को पे ऑफ किया, ठीक है, और नाइन्टी रुपीज़ आपने नाइन्टी रुपीज़ बी लेके चला गया। तो देखो आपका कैश अकाउंट टैली हो गया, ठीक है। ये कितना हो गया टोटल दोनों साइड देखो 210 एंड 210। यहाँ तक पूरी कहानी समझ में आई, ठीक है। और इस तरह से आपकी पूरी बैलेंस शीट भी देखो, बैलेंस शीट के सारे आइटम्स आपने निकाल के सबका ट्रीटमेंट कर दिया। जो रियलाइजेशन अकाउंट में जाने थे वो रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए, ठीक है। असेट्स को बेचा और उससे लाइबिलिटीज़ को चुकाया, उधारियाँ चुकाई।
उसके बाद रियलाइजेशन अकाउंट को क्लोज करते हुए जो भी लॉस आया या प्रॉफिट आया वो हम पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में भेज देंगे। पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में क्या ट्रीटमेंट किया, जो ओपनिंग बैलेंस था वो लिया, जो भी केक आइटम्स थे, कचरा आइटम्स थे वो सब उनको दे दिए। रियलाइजेशन अगर उन्होंने कोई एसेट वगैरह खरीदा है तो वो भी हमने वहाँ से एडजस्ट कर दिया, और उसके बाद रियलाइजेशन पे जो लॉस या प्रॉफिट हुआ वो उनके पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया। फिर हमने क्या निकाला कि किस पार्टनर को कितना शॉर्टेज पड़ रहा है, अगर शॉर्टेज पड़ रहा है कैपिटल तो वो घर से लेकर आएगा, अगर ज़्यादा कैपिटल अकाउंट आ रहा है तो वो अपने घर लेके जाएगा। और फिर at the end cash account या बैंक अकाउंट बनाया, जहाँ पे जहाँ जहाँ भी कैश के ट्रांजैक्शंस हुए हमने वो प्लस माइनस करते गए और इस तरह से हमारा कैश अकाउंट भी टैली हो गया। ठीक है, तो ये बेसिकली एक क्रक्स एग्जाम्पल था। ठीक है, एक केस हम लोगों ने ले लिया था। अगर आपको ये अच्छे से समझ में आ गया तो बस आप ये समझ जाना कि आपको किसी भी क्वेश्चन में परेशानी नहीं होने वाली है। चलिए, तो आपने ये तो सीख लिया कि किस तरह से बैलेंस शीट से आप लेजर Accounts बनाओगे। अब अगर लेजर Accounts का आपको पूरा कॉन्सेप्ट पता चल गया तो आप जर्नल एंट्रीज भी पास कर सकते हो। समझ में आ रहा है? तो जर्नल एंट्रीज को भी हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे आने वाले अगले कॉन्सेप्ट पार्ट 2 में। आई होप आज हमने जो कॉन्सेप्ट डिस्कस किए आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आया है। इसमें कोई भी डाउट हो, दिक्कत हो, परेशानी हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। इस चैप्टर के अगर कॉन्सेप्ट अच्छे से कर लोगे तो आराम से क्वेश्चंस बन जाएंगे, तो इसलिए कॉन्सेप्ट्स को बिल्कुल भी लाइटली नहीं लेना है। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी के जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं, क्वेश्चंस हैं, करेंगे आने वाले अगले लेक्चर्स में। जल्दी मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए magnet brain. Stay tuned, good bye.